नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल विलेज कुकिंग बियेचेस में आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज के पकोड़े बहुत ही इजी है और एक नए तरीके से बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए हमें चाहिए आठ से दस चोटे साइज के प्याज एक मीडियम साइज का आलू पांस से छे हरी मिर्च और दो इंच लंबा अध्रक का टुकड़ा और कुछ अरा देंगे यही में समागरी है बस इनी के साथ हम इस चीज को बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबी चीजों को हमने बारिक बारी काट गे या आलू लंबा-लंबा हमने हरी मिर्च को भी इस पर इस लंबे-लंबे निकाला है याल रख के लच्छे और भनिया भी हमने द अधरक के लच्छे यह आपके साथ में आ गई हरी मिर्च लंबे-लंबे कट गए दोस्तों यह आलू एक आलू हमने इसके लंबे-लंबे पीसिस निकाल लिए साथ में मिक्स करेंगे एक कप बैसन जोगत पड़े तो हम और भी डाल सकते हैं साथ में एक चमज दनिया पाउड एक चमज लाल मिश पाउडर आदा चमज गरम मसाला पाउडर साथ में हम डालेंगे धनिया और अजवाइन ट्रश की हुए एक चमज नमक डालेंगे नमक डालेंगे स्वाद अनुसार दो बड़े चमज हमें चावल के अटे डाला हैं अगर आपके पास ना हो तो आप इसक चुचु को मिक्स कर देंगे आप इसमें पानी भी आड़ करेंगे दोस्तों अगर आप इसमें आलू डाला नहीं चाहते हैं तो इसकी भी कर सकते हैं रोस्तों देगे बड़िया नेक्चर हो गया यह और बहुत अच्छा भी कलर भी आया है आप चाहे तो इसमें फूट कलर भी यूज़ कर सकते हैं ने तो इसकी भी कर सकते हैं चलिए अब हम इसो प्राई कर लेते हैं डीप प्राई दोस्तों तेल हमारा बहुत ही गरम हो हम इसमें कोई शेप नहीं डालेंगे यह ऐसे ही फ्राई होगा तो दोस्तों यह चाट मसाला और हम चाट मसाले साथ सब प्रेंगे से साथ नम दालेंगे इसमें अरा दन्या और यह खानी के लिए त्यार है टेस्ट करके बताते हैं आपको एक पीस दोस्तों क्रिस्पी भी है और बहुत बड़ी है टेस्ट भी आ रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है आप लोग पर ट्राई किजिए चलिए दोस्तों धन्वाद वीडियो अच्छी लगे है तो फुर्वी अच्छी वीडियो में तब तक क्लिए टेक क्याओ